दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल G S Spark में। चलिए दोस्तों, हम बात करने मौलिक अधिकार का जो सेकंड है स्वतंत्रता स्वतंत्रता का अधिकार। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मौलिक अधिकार से प्रश्न बनते हैं। तो हमने आपको वीडियो में दिया तो मौलिक अधिकार के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताई थी। तो इसमें हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट के बारे में। स्वतंत्रता के अधिकार उन्नीस ए में क्या है, बी में क्या है, सी में क्या है, डी में क्या है और ई में क्या है और जी में क्या है। चलिए बात करते हैं मौलिक अधिकार। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कितने मूल संविधान में कितने प्रकार की स्वतंत्रताएं थी। तो मूल संविधान में देखेंगे सात प्रकार की स्वतंत्रताएं थी, उन्नीस एफ को समाप्त कर दिया गया। चलिए बात करते हैं। तो सेकेंड जो हमारा अधिकार है स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार जो है आर्टिकल पढ़ेंगे आप उन्नीस लेके बाईस तक पढ़ेंगे। उन्नीस लेके कहां तक पढ़ेंगे, बाईस तक पढ़ेंगे। तो इसमें हम बात करेंगे आपको आर्टिकल उन्नीस के बारे में। जितनी स्वतंत्रताएं हैं उन्नीस में आर्टिकल में, उसके बारे में हम बात करेंगे कंप्लीट। बस आप वीडियो तक बने रहिएगा, दस मिनट के अंदर दिमाग में फिट हो जाएगा। कितने भी आपकी स्वतंत्रताएं जो हैं आपके वर्तमान में छह प्रकार की स्वतंत्रताएं आपको याद हो जाएगा। चलिए पहला बात करते हैं उन्नीस ए, आर्टिकल उन्नीस ए। आर्टिकल उन्नीस ए में कहा गया है कि बोलने की स्वतंत्रता। किसके बारे में बात किया गया है? बोलने की स्वतंत्रता, बोलने की बोलने की स्वतंत्रता, यानी बोलने की स्वतंत्रता का मतलब विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विचार एवं अभिव्यक्ति, विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। यानी इसके मतलब उन्नीस ए में की तरह अपनी विचार अभिव्यक्त कर सकते हैं किसी भी तरह, चाहे ड्राइंग के माध्यम से, चाहे पिक्चर के माध्यम से, किसी भी तरह आप अपने विचार को रख सकते हैं। इसमें देखेंगे उन्नीस ए में प्रेस की स्वतंत्रता भी है, यानी मीडिया को आजादी दिया गया है। जैसे रजत शर्मा क्या है, रजत शर्मा जो प्रश्न पूछता है वो जनता के हित के लिए पूछता है, मतलब जनता के लिए पूछता है, वो अपना प्रश्न नहीं है, जनता का प्रश्न पूछता है कि आपका अदालत में स्वागत है रजत शर्मा के द्वारा। तो इसमें देखेंगे उन्नीस एक में प्रेस की स्वतंत्रता भी उन्नीस ए में के तहत प्रदान की गई। और बोलने की स्वतंत्रता है, यानी हम बोल सकते हैं राष्ट्रीय हित के लिए, राष्ट्रीय हित के लिए अलग से नहीं बोलेंगे, किसी के मानहानि के लिए नहीं बोल सकते हैं। तो उन्नीस ए में आपको याद करना है बोलने की स्वतंत्रता, काफी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न आता है उन्नीस ए में किसके बारे में बात की गई, बोलने के बारे में बात की गई, यानी बोलने की स्वतंत्रता। नेक्स्ट आर्टिकल है उन्नीस बी। इसमें उन्नीस बी में मिलने की स्वतंत्रता की बात की गई, यानी सभा सम्मेलन की स्वतंत्रता की बात की गई, यानी बिना हथियार पूर्वक सभा सम्मेलन की बात की गई है। यानी मतलब कहा कि उन्नीस बी में आप सभा सम्मेलन कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ कंडीशन है बिना हथियार पूर्वक आप सभा सम्मेलन कर सकते हैं। यानी बोलने के बाद किसकी बात की गई, मिलने की स्वतंत्रता, मिलने की स्वतंत्रता, मिलने की स्वतंत्रता। यानी आर्टिकल उन्नीस ए में हो गया बोलने की स्वतंत्रता। इसके बाद क्या है, मिलने की स्वतंत्रता। मिलने की स्वतंत्रता की कंडीशन ये है कि आप बिना हथियार पूर्वक सभा सम्मेलन कर सकते हैं, कहीं भी आपकी पूरी आजादी है। इसके बाद उन्नीस सी में बात किया गया है, उन्नीस सी में कहा गया है संघ, संगम, संगठन, संस्था आदि बनाने की स्वतंत्रता। यानी संघ का मतलब यूनियन होता है, जैसे विद्यार्थियों का यूनियन हो सकता है। संगम का मतलब होता है जैसे दो नदियां आपस में मिलती हैं, तीन नदियां मिलती हैं तो संगम का निर्माण करते हैं। बच्चों के द्वारा भी दो से अधिक जो चीजें होती हैं वो संगम का निर्माण करते हैं। संगठन क्या, विद्यार्थियों का संगठन होता है, कुछ छात्रों का संगठन होता है, तो संगठन क्या। और संस्था क्या होता है, जैसे कोचिंग संस्था भी होती है, इसके बाद विद्यार्थियों की मतलब कोचिंग संस्था होती है और स्कूल संस्था भी होती है, कई तरह की संस्थाएं होती हैं। तो इसमें कहा गया उन्नीस सी में कि संघ, संगठन, संस्था बनाने की स्वतंत्रता है। इसके बाद उन्नीस डी, उन्नीस डी में कहा गया है कि घूमने की स्वतंत्रता, घूमने की स्वतंत्रता यानी भारत के राज्य में आप भ्रमण कर सकते हैं। भारत का जो टोटल छत्तीस राज्य हैं, वर्तमान में छत्तीस राज्य, देखिए कंफ्यूज नहीं होना, अंडमान निकोबार वर्तमान में क्या कितने राज्य हैं, सैंतीस राज्य थे। इसमें देखेंगे अट्ठाईस राज्य हो गए हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। अंडमान और निकोबार को, अंडमान और दादर नगर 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 हवेली को एक कर दिया गया, यानी वर्तमान में आठ राज्य हैं, मतलब आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, अट्ठाईस राज्य हैं, यानी छत्तीस राज्य हैं। यानी उन्नीस डी का कहने का मतलब है घूमने की स्वतंत्रता है। आप भारत के मतलब कहीं भी राज्य में आप भ्रमण कर सकते हैं, यूपी में भी निवास मतलब यूपी में घूम सकते हैं, बिहार में घूम सकते हैं, यानी भारत के छत्तीस राज्यों में आप भ्रमण कर सकते हैं। ये आपकी पूरी आजादी उन्नीस डी के अंतर्गत। इसके बाद डी के बाद आता है उन्नीस ई। उन्नीस ई में कहा गया बसने की स्वतंत्रता, बसने की स्वतंत्रता। उन्नीस डी में कहा गया बसने की स्वतंत्रता, उन्नीस ई में कहा गया बसने स्वतंत्रता। बसने की स्वतंत्रता का मतलब है कि आप कहीं भी आप निवास कर सकते हैं, अपना मकान घर ले सकते हैं उन्नीस ई के तहत, यानी आपकी पूरी आज़ादी, आपको कोई रोक टोक नहीं करेगा। उन्नीस ई के तहत आप भारत के छत्तीस राज्यों में आप कहीं भी निवास कर सकते हैं। अगर यूपी के हैं तो आप दिल्ली में भी निवास कर सकते हैं, राजस्थान में निवास करते हैं, यानी आपकी पूरी आज़ादी उन्नीस ई के तहत। इसके बाद उन्नीस एफ को हटा दिया गया है चौवालीसवां संविधान उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा, ये वर्तमान में नहीं है। चौवालीसवां संविधान उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया, विधिक अधिकार बना दिया। इसका मतलब है कि राज्य आपकी संपत्ति को चाहे जब चाहे जब्त कर सकता है, एक कानूनी अधिकार बन गया है। अगर आपके उस बदले अगर राज्य के हित के लिए वो काम आपके संपत्ति का अधिकार तो राज्य ले सकता है कभी भी, उसके जगह आपको मुआवजा दे सकता है, चाहे एक गुना चाहे दस गुना, वो राज्य के हित के लिए। तो उन्नीस एफ को हटा दिया गया चौवालीसवां संविधान उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा। प्रश्न आता है कि उन्नीस एफ को किस संविधान संशोधन द्वारा हटाया गया था? चौवालीसवां संविधान उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा। तो देखिए याद करने का बहुत सिंपल है, चार चार आठ, लास्ट में क्या आ रहा है आठ। तो इस लिंक के माध्यम से याद कर सकते हैं कि चौवालीसवां संविधान उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया, इसको विधिक अधिकार बना दिया गया वर्तमान में, यानी कानूनी अधिकार। इसके बाद उन्नीस जी में देखेंगे, लास्ट है आपका स्वतंत्रता। उन्नीस जी में बिजनेस करने की स्वतंत्रता, बिजनेस बिजनेस करने की स्वतंत्रता, बिजनेस मतलब बिजनेस करने की स्वतंत्रता, यानी इसका मतलब उन्नीस जी में अपने परिवार के लिए आप बिजनेस कर सकते हैं, उद्योग धंधा कर सकते हैं, ये आपकी पूरी आज़ादी है। उन्नीस जी के अंतर्गत आप अपने परिवार के लिए आप बिजनेस कर सकते हैं, आपको कोई रोक टोक नहीं करेगा। लेकिन इसके साथ देखेंगे कई तक मुद्दे आते हैं, ज़्यादा मुद्दा बात नहीं करेंगे, बस जानते रहिए कि जैसे कि आप बिजनेस का मतलब उद्योग धंधा कर सकते हैं, लेकिन धार्मिक स्थलों पर नहीं कर सकते हैं, ये आपकी पूरी आज़ादी है। देखेंगे चर्च हुआ, चाहे मंदिर हुआ, चाहे हिंदू धर्म के हुआ, ईसाई धर्म के हुआ, तो वहाँ पे आप अंडा बेच नहीं सकते हैं, चिकन मतलब मुर्गा नहीं आप काट सकते हैं, ये थोड़ा प्रतिबंध लगा है। चलिए, पहले हमने स्वतंत्रता की बात की, उन्नीस ए में देखेंगे बोलने की स्वतंत्रता। एक बोलने की स्वतंत्रता का मतलब यह है कि आपकी पूरी आज़ादी है। देखिए जिंदल बना उत्तर प्रदेश में एक मैटर आता है, उनमें कहा दिया गया था कि जिंदल एक फैक्ट्री में काम करते थे, तो उनके द्वारा कुछ लोग मतलब कुछ थे कि उन्होंने आरोप लगा दिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा कि जिंदल ने फैक्ट्री पे झंडा लगाए थे। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन में अपने कहा कि झंडा लगाना भारत का मौलिक अधिकार है, चाहे अपने शरीर पे, चाहे कहीं भी आप बाथरूम में, लाइटिंग में, कहीं भी आप झंडा लगा सकते हैं भारत का, ये आपकी पूरी आज़ादी है। यानी उन्नीस ए के तरह आपको याद करना है बोलने की स्वतंत्रता, ये आपकी पूरी आज़ादी उन्नीस ए के तरह, यानी विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। यानी विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता मतलब आप अपने विचारों को प्रस्तुत कर सकते हैं, चाहे ड्राइंग के माध्यम, चाहे पिक्चर के माध्यम से, चाहे किसी भी माध्यम से। जैसे पद्मावती मूवी आई थी तो उसमें आप देखे होंगे जो डायरेक्टर था उसमें वो अपने पिक्चर के माध्यम से अपनी बातें प्रस्तुत किया था। बहुत बात ज़्यादा भी बात है पद्मावती मूवी पे, लेकिन देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि डायरेक्टर ने जो निर्देशन है संजय बाली, उन्होंने अपने निर्देशन के माध्यम, पिक्चर के माध्यम से अपनी बातें प्रस्तुत किया था। उन्नीस ए के तक बाद ध्यान देना आपको बोलने की स्वतंत्रता। इसके बाद हम बोलने की स्वतंत्रता तो याद कर लिए उन्नीस ए में। इसके बाद जब बोलेंगे तो हम क्या करेंगे, सभा सम्मेलन करेंगे। दूसरा प्लस पॉइंट हुआ आपका उन्नीस बी में, बोलेंगे तो हम क्या करेंगे, सभा सम्मेलन करेंगे। इसके साथ हमने कंडीशन बताया बिना हथियार पूर्वक आप सभा सम्मेलन कर सकते हैं, आपकी पूरी आजादी है। इसके बाद उन्नीस सी को कैसे याद करेंगे, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन बनता है कि उन्नीस सी में कैसे किससे संबंधित है। जब हम बोलेंगे तो क्या करेंगे, मिलेंगे। उन्नीस सी में कहा गया संघ, संगठन, संगठन और संस्था बनाने का। देखिए बहुत सिंपल है। देखिए उन्नीस सी में भी देखेंगे संघ में सौ आ रहा है, इसमें भी सौ आ रहा है, इसमें भी सौ आ रहा है, इसमें भी सौ आ रहा है, यानी अनुप्रास अलंकार। स स की क्या हो रही है, आवृत्ति हो रही है, यानी अनुप्रास अलंकार। उन्नीस सी में क्या है, अनुप्रास अलंकार, यानी उन्नीस सी में कहा गया संघ, संगठन, संस्था आपकी बनाने की आजादी है। इसके बाद देखिए उन्नीस डी में घूमने की स्वतंत्रता बात की गई, यानी भारत के किसी भी राज्य में आप भ्रमण कर सकते हैं, आपकी पूरी आजादी है। एक मैटर आता है, देखेंगे गोवा में एड्स पीड़ित जो लेडीज को घूमने के लिए बाध्य कर दिया गया था, तो उसमें कहा गया कि एड्स पीड़ित गोवा के राज्य में सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि गोवा राज्य ने मना कर दिया कि एड्स पीड़ित को घूमना आजादी नहीं है।
तो एड्स पीड़ित जो थे सुप्रीम कोर्ट न्यायालय चले गए, तो बोले कि ये उन्नीस डी के अंतर्गत मेरी घूमने की स्वतंत्रता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एड्स पीड़ित व्यक्ति घूम नहीं सकते ये क्योंकि ये राष्ट्र के हित के लिए नहीं है, उन्नीस डी के अंदर घूमने की स्वतंत्रता है, लेकिन उसके न्यायालय ने उस विरोध को खारिज कर दिया। तो यानी उन्नीस डी में एड्स पीड़ित को घूमने की स्वतंत्रता नहीं, गोवा एक ऐसा राज्य है जहां पे प्रतिबंध लगा दिया उन्नीस डी के अंतर्गत, यानी उन्नीस डी में घूमने की स्वतंत्रता है। देखिए कैसे याद करेंगे, बहुत सिंपल है। डी से क्या हो जाएगा? डिस्टेंस। क्या हो जाएगा? डिस्टेंस। डी से क्या हो जाएगा? डिस्टेंस। डिस्टेंस मतलब दूरी होता है। क्या होता है? दूरी होता है। हिंदी में हम बोलते हैं दूरी। एक डिस्प्लेसमेंट होता है, एक डिस्टेंस होता है। तो डिस्टेंस का मतलब होता है दूरी और डिस्प्लेसमेंट मतलब दूरी होता है। यानी हम डिस्टेंस का मतलब दूरी, जब घर से घूमते हैं तो कुछ डिस्टेंस पर हम घूमते हैं, या दस किलोमीटर चाहे बीस किलोमीटर, यानी हम घूमने की स्वतंत्रता उन्नीस डी के अंदर, यानी डी से क्या हो जाएगा? डिस्टेंस, यानी घूमने की स्वतंत्रता उन्नीस डी में। नेक्स्ट है उन्नीस ई, यानी बसने की स्वतंत्रता। आप भारत के कहीं भी विदेश मतलब राज्य में आप बस सकते हैं, आपकी पूरी आज़ादी है, चाहे आप यूपी के हैं, चाहे राजस्थान के हैं, चाहे आप कहीं भी आप निवास कर सकते हैं, आप बस सकते हैं, आप आपकी पूरी आज़ादी है। देखिए उन्नीस ई को कैसे याद करेंगे, एक उन्नीस में आ रहा है ई, ई क्या हो जाएगा? स्टेब्लिश्ड। ई से क्या हो जाएगा? स्टेब्लिश। स्टेब्लिश मतलब क्या होता है? निवास करना, मतलब बसना। यानी उन्नीस ई में किसकी बात की गई है? बसने की स्वतंत्रता। इसके बाद हमने अभी बताया उन्नीस एफ को चौलीसवां संविधान उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा उन्नीस एफ को हटा दिया गया। इसको विधिक अधिकार बनाने यानी कानूनी अधिकार, चाहे जब चाहे कानून आपकी संपत्ति को अर्जित कर सकता है, ये आप संपत्ति का अधिकार आपका अधिकार नहीं, कानूनी अधिकार बना दिया गया। किस संविधान संशोधन द्वारा हटाया गया? चौलीसवां संविधान उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा। चलिए उन्नीस जी में कहा गया कि बिजनेस करने की स्वतंत्रता, अभी हमने बताया आपको उन्नीस जी में कहा गया बिजनेस करने की स्वतंत्रता, यानी बिजनेस आप भारत के कहीं भी राज्य में बिजनेस कर सकते हैं। इसके बाद हमने कई आपको कंडीशन बताए थे, कई मुद्दे आए सुप्रीम कोर्ट के। तो उन्नीस जी में बिजनेस करने की स्वतंत्रता, यानी अपने परिवार के लिए, अपने लोगों के लिए आप बिजनेस कर सकते हैं, उद्योग धंधा कर सकते हैं, ये आपकी पूरी आजादी है। तो देखिए कैसे याद करेंगे, जी से क्या हो जाएगा? बिजनेस। जी से क्या हो जाएगा? बिजनेस, यानी बिजनेस मतलब उद्योग धंधा करने की पूरी आजादी। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये आपको वीडियो काफी अच्छा लगा होगा। ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को आप शेयर करिए ताकि अंदर लोगों को पहुंचे कि इस चैनल पे आपको सारी वैकेंसियां मिलती हैं, tricky video, objective video, vacancy video, English video, vacancy मिलती है। अगर एक लाख सब्सक्राइबर हो गए तो हम लोग इलाहाबाद, हम लोग का चैनल है G S Spark, और कोचिंग भी पढ़ाते हैं टॉप क्लास, मतलब हर कोचिंगों में पढ़ाते हैं, अच्छे अच्छे कोचिंगों में। तो आपको G S Spark नाम से जीएस संबंधित आपको बुक बुकलेट प्रोवाइड किए जाएंगे, ऑल सब्जेक्ट, चाहे हिंदी हो, चाहे संस्कृत हो, चाहे किसी भी तरह जीएस संबंधित हो, तो आपको सारी चीज़ें मैटर है, चाहे इतिहास हो, चाहे भूगोल हो, चाहे पॉलिटी हो, किसी भी तरह साइंस हो, तो आपको बुकलेट दिया जाएगा। जो भी कैंडिडेट है इसको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करिए। ओके दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।